इंसर्ट में जाएंगे हम सबसे पहले और यहां से क्लिक करेंगे यह कोई भी वर्ल्ड अर्ट लेंगे ठीक है अब 3D टेक्स किस तरह से बना सकते हैं इसमें कुछ टेक्स लिखे हैं जिसमें आप बना रहे हैं जैसे कि हम यहां पर लिख रहे हैं अब 3D बनाने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले इसको स्लैट करना है और फिर हम में जाके कुछ ऐसा फॉर्ट लेना है जो थोड़ा थिक हो अंदब फुड़ा मोटा फॉन्ट हो जिसी यह फॉन्ट अच्छा है ठीक है यहां से ले लेते हैं इसको इस तरह से अब क्या करना है देखिए सबसे पहले आपने चाना है शेफ फॉर्मेट में यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वर्ड आर्ट स्टाइल्स का ठीक है यह सलेट करने के बाद आएगा अगर सलेट नहीं करोगे तो यह नजर भी नहीं आएगा यहां से आप क्लिक करेंगे और यहां पर आएगे पहले 3D rotation में असल में क्या होता है जब किसी ऐटम को हम तूड़ी आइटम को अब तूड़ी आइटम क्या होते हैं ऐसा object जिसकी width और height maintain की जा सकती है वो एक तूड़ी आइटम है जब किसी तूड़ी आइटम को हम तूड़ी में convert करते हैं तो वह flat न पाएगी ठीक है ना जिसकी मिसाली हो कि अगर इस बोल्ड के सामने आपको खड़ा कर देंगे तो यह आपको 3D नदर नहीं आएगा आप जिब इसको थोड़ा साइट से खड़ा होके देखेंगे तो आपको इसके थोड़ी डैप्थ नजर आएगे तो यह आपको 3D बनेगा अब यहां पर इसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा त二 रोकेशन में पिए विए जो टैबलेट्स देखे रहें आप यह बताया गया बब इसtsåरा का 3D बनाना चाहते हैं अगर कोई एक आपको लेना पड़ेगा अंगल अगल आपको लेना है याणिकर यहां पर इस तरह का 3D बनेगा, यहाँ पर इस तरह का 3D बनेगा, और यहाँ पर इस तरह का 3D बनेगा, और इस तरह दिखाना है तो फिर इस तरह का 3D बनेगा, तो हम ये वाला एंकल लेते हैं, फिलाल नीशे वाला, और क्लिक कर देते हैं, स्कुप्ता, तो यह तो नहीं बना, यह कर करेंगे तो यह देखें यह इस तरह से 3D हो जाएगा यह आपने कहां से कोला अ पहले हम गए इस पे क्लिक करके format में फिर यहां क्लिक किया फिर 3D rotation में पहले एक style लिया style लेने के बाद यहां से more 3D options में गए फिर इसके बाद हमने यहां से इसको बंद किया और फिर हम चले गए दुबारा से कहां पर 3D format में 3D format में जाने के बाद यहां से हमने इसकी depth को extend किया ठीक है यह depth बढ़ गई अब depth जब बढ़ गई तो हाँ अब इसको क्या करना है इसको थोड़ा का lighting effect है इस तरह का lighting effect है ठीक है और फिर इसका फिर यह lighting effect दें यह अपनी मर्जी से तु दे रहे हैं मतलब जो software के अंदर option है उस पे हम वही apply कर रहे है ठीक है न यह देखे यह वाला lighting effect है यह color देने के लिए fonts को हमें पर यही से fonts को select करना है और पिर जो color देना है fonts को हम यहाँ click करके font को effect दे सकते हैं जैसे कि Contour के वही हम चाहिए है जो इसके outline ağa इसकी राइन चाहिए इसके लाइन रखाने सें अब कूंसी लगा निगने है यहांतों से राइन कर वह तोड़ा सा इसा अशलगाई कि वह कọi पो इसके पर अलग से विजींड हो देके इसoking ऐस के आप अब यहां पर इसको ब्लैक कलर का वो आप अपने हिसाब से बताएंगे और इसको कितना कम साधा करना है वो आप यहां से डिसाइड करेंगे ठीक है तो यह देखें यह हमारा बनिया एक 3D आपजेक्ट आपको थोड़ा सा इसलिए लग रहा है कि दिखनी रहा क्योंकि आपका बैग्राउंड डार्क है अगर आपका मटेरियल डार्क कर दिया अपने तो डार्क पर तो नजर ही नहीं आएगा तो यहां से डिजाइन में जाके पेज कलर देसे थोड़ा थोड़ा लाइट करेंगे तो देखें आपका 3D object भी थोड़ा visibility में आता चला जाएगा यह देखें इस तरह से बिल्कुल dark हो गया कुछ और colors के पर try करें जैसे इस color के अपर यह अच्छा लग रहा है इस color पर try करें तो यह थोड़ा सा आपको इस तरह से नजर आएगा ठीक है तो यह आपने देखना अच्छा उसके बाद lighting effects में देखें कि light इस पर कहां से पड़े मतलब यहां इस साइट से light पड़ें नीचे से light पड़ें किस साइट इस तरह का lighting effect डालेंगे तो आप light इसको यहां से पड़ रही है अगर आप इसको lighting effect यह वाला है फिर उसका इसी का दीसरा वर्जन है फिर अगर आप lighting effect इस तरह का डालना चाहरे है और फिर इस तरह का lighting effects डालना चाहरे है और इस तरह का lighting effect डालना चाहरे है तो light effects भी impact करता है 3D objects को जाधा visibility में दाने के लिए अच्छा अब सारा खराब होगी आपसे अगर तो reset कर दें तो दुबारा से यह straight हो जाएगा और जैसा था वैसा नजर आएगा फिर से आप इसको इंगर पार ट्राई कर सकते हैं depth बढ़ा ही है इसकी आप ठीक है अच्छा अब depth बढ़ा रहे हैं लेकिन अब 3D का तो पता ही नहीं चल रहा है इसलिए नहीं पता चल रहा है क्योंकि आपका rotation इस पे से खतम हो गया है अब दुबारा rotation डाले rotation केसे डालेंगे तो पहले 3D format को बंद करें यहां से 3D rotation में जाए और यहां पर rotation के डीके और इसका ये एंगल निकालना चाहरें, ये थोड़ा हलका सा उपस से depth बनाएगा, ये वाला एंगल लगाना चाहरें, नीचे से depth बनाएगा, ये वाला एंगल लगा लें, ये वाला लगा लें, मौकी की निसाब नास्बत के अतपार से और जैसा आपको बहतर लगे, वैसा आ एंगल दे सकते हैं और यह उस एंगल में आपको दिखाएगा आपका टेक्स्ट तो इस तरह से आप Microsoft Word में महतर 3D text बना सकते हैं अच्छा अब depth जितनी चाहें आप इसकी बढ़ा सकते हैं यहां से जैसे Contour चाहेंगे आप इसके उपड लगाते चले जाएं अब यहां पर Contour जो है यह इस तरह से लगते चले जाएंगे Contour के Colors को भी Change कर सकते हैं Dark Red डाल दें तो यह इस तरह के Contour भी आपको करना है यहां से click करना rotations पर और यहां पर करके इसको चाहते हों कि इसे नीचे रखे वेता टैक्स दोत हैं की तो उसके लिए क्या करूँगँ daytime ड़तावा और कुण सा है यह वाला लटावा है देखने यहwestरा से लिटावाए देखना है आपको या फिर इस तरह से लेटावा देखना है यह देखिए इस तरह से दिखा रहा है अब इसकी जो depth है उसको control करने के लिए दुबारे से आपको जाना पड़ेगा rotation more rotations और यहां जाने के बाद 3D में आके इसके depth को यहां से आप थोड़ा कम करेंगे तो यह आपको दूर से ऐसा नज़र आएगा कि यह रखावा है taxes के ओपर इस तरह से ठीक है थोड़ा से जूम करके देखेंगे लेकिन थोड़ा सा complexity और भी है जैसे के अभी तो जैसे style है वैसी रखावा में थोड़ा से चेंज करना चाहरा हो तो पहले चेंज करने लेकिन थोड़ा से इसका font size increase कर लेते हैं तो इसको तीन एंगल में हम खुद भी rotate कर सकते हैं अगर इसको x y एंगल पर करना है तो एक एंगल है x y एंगल है इसका एक बनेगा y एंगल बनेगा और एक बनेगा इसका जो इसको इस तरीक से पूरा करेगा side एंगल बनेगा तो उसके लिए हमें जाना है 3D format से भार आना है और 3D format के नीचे rotation का option था क्लिक करें पहले शायद क्लिक नहीं किया बसले नहीं आ रहा है क्लिक करें यह आ गया 3D rotation अब देखें यहाँ पे x y और z तीन और तो फिर arrow keys का इस सारा भी नहीं लेया जा सकता लिखना पड़ेगी आपको value खुछ से या फिर अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो यह फिर खुछ से इसको जितना चाहें आप इसको देखें इस तरह से कैसे गुमा के दिखाना चाहें वैसे यह आप set कर सकते हैं फिर इस त इस तरह से दिखाना है तो किस तरह दिखाना चाहरे हैं आप इसको अपना मर्जी का एंगल निकाल के जिसे मैं इसको ऐसी दिखाना चाहरा हूं तो यह देखें इस तरह से इस तरह से दिखाई देगा तो यह चीज आप इस तरह से कर सकते हैं अब जिस तरह मैंने 3D इसके लगाया word art के उपपर, तो आप इस तरह से different किसम के word art के उपपर 3D लगा सकते हैं, और 3D लगा के उसको अपने हिसाब से बना सकते हैं, और बनाने के बाद उसके color schemes को change करना है, यह वाला rotation angle है, यह वाला rotation angle है, यह वाला rotation angle है, जो आपको rotation angle अच्छा लगता है, वो आप यहाँ पर अपनी मर्जी का लगाते हैं, यह देखें, यह इस तरह से नज़र आ रहा है, यह ऐसे लेटावाए तो यह इसके उपर इस तरह से हमें rotation पर दिखाई दे रहा है, इसके उ shape के पर भी 3D rotations को apply कर सकते हैं कैसे करेंगे यह से blank pages कराएंगे और blank page add कराने के बाद यहां click करेंगे एक shape add कराएंगे अब shape के अंदर 3D add करना जड़ा angle का जो मामला है इसमें थोड़ा सा आपको समझ के करना पड़ेगा जैसे ही हमने एक shape बनाया अब इसको 3D बनाना है अब इसको 3D कैसे बनाएं सबसे पहले इसके पर एक silver color दे दिया हमने अब इसको 3D बनाना है तो हम क्या करेंगे अब ही कहें थे हम shape format में world art style में अब जाएंगे shape effects में यहां रिके shape style में यहां से click करेंगे सबसरे नीचे से data the companion या ऐसे को ऊपर से data दिखानी है यहाँ सीदा खड़ा दिखाना है यह फिर सको टेड़ा दिखाना है इस तरह से दिखाना है तो यह पोe बynnigiffs नचे ऑपर नेज़े ह् Mona अप्सपे चले जाएंगे यहां से लिग करेंगे было format पे click करेंगे और यहां से आके its की depth को extract करेंगे जैसी आपके depth को extract करेंगे तो यह देखें इसकी depth नीचे से निगळाईगा depth का color आप यहां से choose करेंगे किस color का हो, यह दीखिए इस तरह का color भी आप तुनी वर्सीSo pelos के मेरे राएंகम मेरे बिद्ध है ठीक है अब यहां से क्लिक करेंगे word art जो हमने उप्र बता कि रखे थे उसमें एक word art लेकर आते हैं और उस word art को लेकर यहां से लेकर आते हैं पर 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 इसको लेकर आएंगे अम यहां पर वर्ड स्टाइल पर इसको भी रूटेशन इंगल देंगे जो इसको दिया था इथा इधिक वारा था तो यह देखें इसके आपर यह ऐसा रखावा नजर आएगा बिल्कुल ऐसे रहा रहा है अच्छा अब उसके बाद क्या करेंगे यहां से जाएंगे थे प्रिशन पर मौर रूटेशन आप्शन पर जाएंगे कौन साइज स्पेस बिटा यह लेटर साइज स्पेस बाद करेंगे करेंगे यहां से जाएंगे इसके अंदर और यहां जाने के लिए स्पेस को क्पड़ने के लिए select करेंगे, click करेंगे यहां से जाएंगे इसके अंदर और यहां जाने के बाद advance में जाएंगे, यहां से click करेंगे spacing में, अभी normal है इसको और condense करना है, तो condense कर दें, इसको ok कर दें तो यह और करीब हो जाएंगे click यहां से click करेंगे advance में जाएंगे, expand पे क्लिक करेंगे और अगर थोड़ा सा एक्सपेंड करेंगे दो पॉइंट पे तो यह और लेटर के अंदर स्पेस आ जाएगा फिर यह स्पेस इस तरह से रखावाएगा ठीक है ना अच्छा इसमें एक जो चीज ही ना वह मैं आपको बता रहा था जिससे थोड़ा और रियल ल यह दालते हैं और यह दालने के बाद जो पीछे वाला शैप है वारा इसको थोड़ा सा स्कोप पर कर देते हैं जो चोटा है ना उसको साइज कीच वह देता है कि थोड़ा बैड को पर ना कर देते हैं और यहां आख विन दो परघना है किछ वार्ड मेन गहां आख किसह बार्ड पार है सब्सक्राद कर सकते हैं हां आज अपर शेट पर जाएगे आपूपर जो हमारे मand भलर रेट इसको पुड़ा सा और डिस्टेंस को टोड़ा अब मेरे कहने का मकसल यह था कि जब आप दोनों एक जैसे शेप पर उस पर एक जैसी ही चीज़ अप्लाइब तो वो इसके उपर एक जैसे लेटावा नजर आएगा अब फूर इंजेंपल आप इस पर यह चाहते हो कि यह तो इसे एक तखता जो से प्लेट इसे रखी विये टेक्स उस पर एसे खड़ावा नजर आए ऐसे थीक है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहां से अब हो गया दोनों सेलेक्ट हो गया इसको यहां से मैंने किया ग्रूप और ग्रूप करके मैंने कंट्रोल डी दबागे इसके डुप्लिकेट ली और डुप्लिकेट करके मैं इसको नीचे लिया अब लाके मैंने यहां पर इसको कर दिया अन ग्रूप अन ग्रूप कर दिया यहां से लाके तो यह अलग हो गया अब मैं करूंगा इसके टेक्स को select तो थोड़ा सा मैं close कर लेता हूं उसको और click करने के बाद थोड़ा सा पहले size थोड़ा सा reduce करूंगा तो control A एक points का कम कर लिया तीक है अब यह से नदर आ रहा है अब इसको सीधा के से करेंगे तो इसके पर जाएंगे यहापे click करेंगे rotations पर जाएंगे और rotation पर देखेंगे ऐसे सही नहीं लग रहा ऐसे यह सही है वैसे लेकिन इसको तो दोड़ा हो देखते हैं बैतर हो ऐसे तो मुझे भी select करके यहां से home में जाएंगे और यहां से click करके line spacing थोड़ी सी कम करें line spacing को थोड़ी सी कम करें line spacing को थोड़ी कम करके देखेंगे कुँ सा 0.5 कर देते है अभाण जास्ता है गों बेल डाया है अज्के साय तो सब्ड़े विरम में उपस टूंच मेंêtन यहां मुझरr सब्सक्रण का शे बड़ा है शे पीछे बड़ा कर देखे है उपर बड़ा कर देखे है यह यहाँ से इसका फोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, यहां से हम फोड़ा सा उसको ठोड़ा सा एक स्क्रेंड करें और यह नी वह उसका इसका इस लिटा रोगे वह हैं वो बड़ा करेंगे तो यह इस पर अडिशर्ट हो जाएका, निया स्पेस से बीच में दागा है यह देखे इसके पर क्लिक करेंगे यहां पर और यहां से करेंगे ड्रॉप शेड़ो और ड्रॉप शेड़ो में जाए कि यहां से आप इसका एक share लगाते हैं, इसके अपर. इस तरीके से आप इसको complete कर सकते हैं.